नमस्कार चली आज हम छोले बटोडे बनाएंगे बिलकूर मार्केट की जैसे तो चली बनाना है सबसे पहले हम सबसी बनाकर एक तरब कर लेते तो मैंने छोले को ग्राथ में भी बोलिया था तो पांच छे सीटी मार के मैंने बॉयल करके निकाले आपको दिखाई दिया भूखा लाल मिर्च और जीरा डाला था तेल दाला थ ह 꼭 मैं और मसालो में मैं डाल रही हूं कर मसाला द痱ाली कर में तक अ Bowl बनाकर त्यार करूए लेते हैं और इसमें मैं नमक डाल रही हूं चीनी डालूंगी और बेकी सोडा डालूंगी और फ्रीज में से खटा जो दही है ठंडा दही है तो उसको निकालकर आप बाहर रख लें जिसे थोड़ा नौरम मेडियम में हो जाए उसके बाद मैदा में दही डालेंगे तो यह दही मैंने मैं मैं जमाया था लगा कर खथा तो वो सारे चीजे इसमें डालकर मिस ब्खले नौरम में हाना कर च दो यह दिख लेगी मसाला हमारे पक रहा है रही है उसके बद्धित आफ्ञी के चीछिए और इसमें मसाले प्खो लेते को पानिंगा निजा मैं मुआ के भूप मार्क च्पल्ब करहते हैं, तो तरफ झाने सीटी नका भी करणें भूप कर तैयां हो गया है पाच मिनट के लिए मैं चोड़ दिया था इस तरीकिस नॉर्मर्म रोटी जैसे हम बेल पतला रोटी जैसे गोल-गोल बेल लेते हैं बटोरे का साइज आप इसको बेल सकते हैं ये तेल हमारा गरम हो रहा है तो तेल अच्छा गरम हो जाने के विए वाच और इसको थोड़ा अपने आप उपर आने देते हैं इसको हम इससे उपर बटोरे हमारा फूल कर आजाए यही टिप्स वालवाई वाले बाजार में भी फोलो करते हैं वही मैंने टिप्स आपको फोलो करके मैंने आज बताया है तरह है है इस अब छोले बटोरे बना कर तयार कर सकते हैं घर में बिल्क आपकेट की जैसा छोले बटोरे बनकर तयार होगा तो देखे कितना बड़ी एप फूलला यह स्टाट हो चुका एक तरफ से अपने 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 फालका में दवारी जोड से नहीं दवाना है तो फट जाएगा इसके अंदर तेल गुज जाएगा अब इसम बटोड को पलट देते हैं दूसरे तरह से पलट दिया है ती देखिए कितना बड़ी और कितना सुन्दर फूल कर बटोड़े हमारा तयार हो अब शुबाइब और कड़ा रहा है तो कड़क भी नहीं होगा तो रहां मोटा है रखें और जल्दी निकालने तरकेता है यह देखिए बटोड़े चोले बटोड़े बनकर हमारा तायार हो गया है तो सुबा के नास्ता में आज में यहीं बना रही हूं तो आप इस दरह ब उल्दी न neur ży चूले उ में यह रोड़े बना